भगवान की श्रीमोख वाणी का नाम ही भागवत है भगवान ने इस जीव को सहजता में ही अपनी प्राप्ति का जो मार्ग बताया है उसी का नाम श्रीमत भागवत पुराण है ये अमरत्मय वाणी इंदिनों सेंटरल जेल में प्रवाहित हो रही है जहां कथाव्यास अशो श्रीमत भागवत कथा पुराण का आयोजन किया जा रहा है जिसमें कथा व्यास स्वामी अशोका नंद जी महाराज बंदियों को बता रहे हैं कि किस तरह धर्म मैं आचरन करने से जीवन सुन्दर और समाज के लिए उपयोगी बन सकता है श्रीमत भागवत कथा ही वो सहज मार्ग है जिसके जरीए भागवान की प्राप्ति संभाव है ठीक ठीक हमारे उपर ठाकुरुजी की कृपा बनी रहे हमारा जीवन अच्छा हो जाए हम समाज के लिए आयोगी बन जाए समाज के लिए सम्मानी हो जाए यह समाज हमें आदर की दर्ष्टी से देखे तो कथा व्यास ने कहा कि संमार्गों से ही जीवन प्रकाश मान बन सकता है अच्छे आचरन वालों को ही समाज में सम्मान मिलता है सेंटरल जेल की खुली जेल में आयोजित श्रीमत भागवत कथा पुरान सुनकर हजारों जेल बन दी और जेल कर्मचारी पुर्ण लाव अरजित कर रहे हैं